Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए क्लास फोर्थ की टीचिंग प्लान लेकर आई हूँ। सब्जेक्ट हिंदी है और उसका प्रकरण है बोलने वाली गुफा। लर्निंग आउटकम है, दूसरों द्वारा कही जा रही बातों को ध्यानपूर्वक सुनकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं तथा मानक भाषा का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है, कहानी, कविता आदि को उपयुक्त उतार चढ़ाव, गति प्रवाह से सुनते व पढ़ते हैं। सुनी हुई कहानियों को अपने शब्दों में लिखते हैं। चित्रों दिए गए शब्दों एवं परिस्थितियों के माध्यम से कहानी लिखते हैं। अधूरी कहानी को पूरा करते हैं। सीखने सिखाने की सामग्री है जंगल का दृश्य, चित्र एवं दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री। सीखने सिखाने की गतिविधियां हैं। शिक्षण के आरंभ में शिक्षिका जंगल का दृश्य दिखाकर छात्रों से उसका वर्णन करने को कहती है। समय पाँच मिनट है और आकलन का तरीका है प्रतिक्रिया एवं सहभागिता। शिक्षण के दौरान शिक्षिका छात्रों को दीक्षा ऐप पर कहानी दिखाती है तथा कहानी उचित हाव भाव के साथ छात्रों को सुनाती है। समय 20 मिनट का है और आकलन का तरीका है प्रतिक्रिया एवं सहभागिता। शिक्षण के बाद शिक्षिका छात्रों से अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछती है। जंगल के सभी जानवर शेर से क्यों डरते थे? गुफा को देखकर शेर के मन में क्या विचार आया? लोमड़ी को कैसे पता लगा कि गुफा के अंदर कोई है? लोमड़ी ने गुफा से क्या व क्यों पूछा? गुफा के भीतर से क्या आवाज़ आई? गतिविधि है, शिक्षिका छात्रों से कहानी का मंचन कराती है। समय दस मिनट है और आकलन का तरीका है प्रतिक्रिया एवं सहभागिता। गृह कार्य पाँच मिनट का समय है और समानार्थी शब्द लिखिए, मुँह, वन और धरती। लोमड़ी ने इस घटना के बारे में अपने साथियों को क्या-क्या बताया होगा? आगामी कार्य योजना है, शिक्षण के दौरान आने वाली कठिनाइयों के आधार पर आगामी कार्य योजना बनाई जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो और यह सुंदर सी टीचिंग प्लान अभिलाषा शर्मा जी ने बनाई है, जो सहारनपुर गंगोह में टीचर हैं। Bye bye friends.